हैलो मैं हूँ दिप्ती मुखर जी आप देख रहे हैं कॉम्प्यूटर डेमो चैनल आज हम लोग क्यूबेशिक में रीड डेटा स्टेटमेंट को जानते हैं read data statement में read में कुछ variable हम लोग लिखते हैं और उस variable में value हम लोग store कते हैं data statement से read और data statement एक दुश्रे से जुड़ा हुआ है read जब भी हम लोग read देते हैं उस समय हम लोग data भी देते हैं यहां पर comment में यहां पर हम capsule कॉन कर लेते हैं और comment में दे देते हैं read data statement कि इसको हम लोग example देके समझते हैं read में कुछ variable हम लोग लिखते हैं और data में उस value को जैसे हम लोग input में भैरियेबल दे देते हैं और रन-time में उस variable में वैलू store करते हैं उसी तरह read में हम लोग variable दे देते हैं और data में उस variable का value देते हैं जो variable में जो store होगा उस value को तो यहां पर cls print और अब हम लोग read read में तीन भैलू ले लते हैं x, y यह सब numeric है, z और यहां पर हम लोग डबलू is equal to लेते हैं x plus y plus z यह मेरा w का value है अब हम यहां पर देते हैं print print x, y, z, w अब हम data में x, y, z तीन भैलू दे देंगे तो data data में तीन भैलू देना है कुछ भी भैलू रख देते हैं 15, 18, 25 इस तरह से data दे दिए और उसके बाद end तो अब क्या होगा 15, 18 और 25 को जोर के उसका value यहां पर पहले x, y, z और फिर w यह सब हमको display कराएगा यह 5 देते हैं तो यह 15, 18, 25 और सब को जोर के 58 अब हम लोग एक दूसरा एक्जाम्पल लेते हैं, read data का, यहां पर सिर्फ हम लोग read x करते हैं read x एक भैलू लेते हैं, x अब x1 is equal to hai, x square, x, caret ka sign dena hai, x square, x2 is equal to hai, x का q, या फिर हम लोग कर सकते हैं, x1 into x, x का q, x3 is equal to हो गया, x का 4, x to the power 4 या, x to the power 4 लिखने से भी जो होगा, वही x2 into x, इससे भी वही value निकला गया, क्योंकि x to the power 3 into x, यानी x to the power 4 हो गया, अब हम लोग print, print, x, x1, x2, x3, इसको करते हैं, और उसके बाद, यहाँ पर data एक लेंगे, क्योंकि read एक है, read में जितना हम variable लेता है, data में उतना ही हम लोग value देते हैं, तो अब data, इस x का data देना है, तो data अगर हम यहाँ पर, 5 दे सकते हैं, 3 दे सकते हैं, कुछ भी देते हैं, 5 दे दिए, और end, बस, अब इसको हम लोग, जैसे ही run कराते हैं, तो हम लोग देखते हैं, परदे 5, 5 का square 25, 25 का Q 125, 125 का 5, से गुना करने पर हो गया 625, तो यह है, read data statement, थैंक यू,